तो कुछ लोगों पे परिवारवालों ने शक्टी किया है जिसके बेसिस पर हुए दोलर अब रोगा से असलम सैपी की रिपोर्ट तो है उत्तर प्रदेश में अपरादी घटनाओं पर अंकुष लगाने के लिए प्रदेश की पुलिस कोई ना कोई हतकंडे अपनाती जरूर है कभी एंकाउंटर करती है तो कभी रसू का निकालती है लेकिन कई जिले ऐसे भी है जहां पर पुलिस प्रशाशन आख मूदे बैटी है और आज खबर गॉंडा से इसी तरीके की आई है आपको जानकारी दे देते हैं कि बताया गया है कि गौंडा में एक शक्स को पुलिस की जो ठाना चौकी था इसे कही दूरी पर मारा गया और उसके साथ ही जब वो पुलिस में अपनी तहरीर देने के लिए ठाने पहँचा तो ठाने में पुलिस कर्मियों ने उसकोई ही देखे रिपोर्ट अफसर बदल गए अफसरों के बाद आए अफसर बदल गए बस नहीं बदली तो गौणडा में गुंडों के जुनवा पुलीस और गुंडों के बीच गठ जोड की तस्वीर सुबे के मुख्यमंत्री योगया दितिनाद भले अलग अलग मन्द से गुंडों को सीधा लल कारते हूं उन पर प्रभावी कारेवाही की बात करते हूं लेकिन सेम की दहार के ठीक उलट गौणडा में गुंडों की दहार और लड़कार चलती हैं गुंडों में बता दें कि ये आए दिन अपरादी घटनाओं को अंजाम देते हैं चाहे वहाँ दिन दहारे किसी को मानना हो या फिर भार के इलाके में कोई घटना को अंजाम दे रहा हो फिर कोतवाली के सामने ही कोई घटना क्यों ना हो लेकिन पुलिस को कोई फर्क नहीं बरता क्योंकि यहाँ पर आदादर्जन गुंडों की फौज ने दिन्दाहारे अटेंटू मद्डर की वार्दात को अंजाम दिया था। मकनपूर कोतवाली की पुलिस दिन के उजाले में भी कुम करने नीद सूती नजर आई। पीडिती की एरिया भिस चुकी है थानी कर्चकर लगाते लगाते। लेकिन कोतवाली उसका मुकदमा दर्श नहीं किया उल्टा उसे 151 में चलान करके माननी नायायले के लिए रवाना कर दिया। एक्सप्रेस नीज भारत के लिए अमित कुमार श्रीवास्तर के रिपोर्ट। क्या नाम है आपका? पर उन लोगों ने भद्धी भद्धी गाई देते हुए बच्चों पर मानना चलू कर दिया। पच्चे अमार भागे और इसको बार नम्मर पर डाल किया। पुलिस मोके पर पहुंची लिए कि पाल्देस पर पहुंची तो बच्चे अमारे ठाने पहुंची। बच्चों को हमारे हमारे थासत में लिया गया। और अरूपी को पकड़ा गया लेकिन उनको वही से छोजिया गया। अरूपी हुखाओ, मन दबंग बन गया, मन भर गया उनका। और पहुंचते हमारे बढ़े थासते हैं। तो है उतर प्रदेश से बहुत खुबसूरत तस्वीर देखने को मिली है। यहां पर बता दें कि जिलाधी कारी मार्केरिया शाहा ने अपने एक अलग भूमिका में नजर आए। बता दें कि जो शाहा थे वो बच्चों को शिक्षा दे रहे थे। इसके साथ उन्होंने प्रतियोगी परिक्षाओं को पास करने के लिए बच्चों को कुछ टिप्स देखे रेपोर्ट। देम मार्केरा शाही अध्यापक की भूमिका में नजर आया। अधिक तंगी के कारण प्रतियोगी परिक्षाओं की तयारी ना कर पा रहे बच्चों को डियम ने LBS PG College में मुख्यमंत्री अभ्यदुय योजना के तहत पढ़ाया। पता दें कि जिलाधिकारी ने बच्चों को प्रतियोगी परिक्षा यूपी एसी यूपी पी एसी नीट जही जैसी परिक्षाओं की तयारी के टिप्स दिये। जिलाधिकारी ने बताया कि कब कैसे और क्या करें जिससे प्रतियोगी परिक्षाओं में सफलता मिले। परिक्षा में समलित होने के लिए सबसे पहले स्लीवस की जानकारी होनी चाहिए विगर्त परिक्षा में पूछे गए प्रश्णों को आविश्य पड़े सिविल सेवा की परिक्षा में कब कब क्या-क्या बदलाओ हुए हैं उसकी जानकारी भी जरूर रखे आगे आपको दिखाते हैं कि गॉंडा में किस तरीके से आज की युवा पीडी को प्रेडित किया जा रहा है कि वो पश्यमी सभ्यता को भूल कर देश की संस्कृति को अपना है देखे रिपॉर्ट बता दें कि समाज में नैतिक मूलियों का संचार करने के उदेशे से गॉंडा जन्पत के जिगान बजार में जेन्यू के पूरुचात्र नेता वा भाच्पा के प्रती शोध आयोग उत्तरप्रदेश के सदस से वाभाचपा उत्तरवदेश की कारेसमीटी के सदर से डॉक्टर पुश्वकर मिश्टा के नित्रेत्व में आश्रम चौपाल का आयो जंग किया गया जिसमें देश के नामिग्रा में शिक्षाविदों ने भाग लिया खारेकरम में डॉक्टर जोतिश जोशी ने बताया कि कोशिश की जाए आश्रम चौपाल के माध्यम से परिवार वा समाज में अच्छे संसकारों का संचार हो और इस संसकारों से युक्त युवा समाज के निर्माण में महत्पून भूमिका अदा करें मीडिया को संबोधित करते वें डॉक्टर पुशकर मिश्रा ने कहा कि इस कारेकरम का उदेश ये व्यक्ति के आचार विचार वहवार वसंसकार में धर्म नीती न्याए वासत्य का संचरण हो इसका उदेश क्या है इसका उदेश गत्ति के आचार विचार व्यवार संसकार में धर्म नीती न्याए और सत्य का संचरण हो इस दिशा में ही प्रयास है मैंने जैसा कि अपने वक्तव्य में भी कहा था उदेश में कहा था कि संसकार, अभ्युदय, राजधर्म, ज्यांग और समर्पन ये पाँच कल्प हैं आश्रम परमपरा के और इन कल्पों के माध्यम से हम लोग जीवन में एक नई क्रांति लाना चाहते हैं कांदोलन खड़ा करना चाहते हैं ताकि मनुष्य मनुष्य बन सके और एक ऐसे मुकाम पर पहुंच सके जहां सहचर्ण और सभाव की भावना प्रदार हो सके और विशी सक्ता राज सक्ता से अधिक बल्चाली ने इस बाद का उद्गोश हो से लेडी सरीय आश्रम चोपाल के माध्यम से ते खुप्रा समझे जेने की तुस्प की गई हैं सरीय सर्चा उज्जेस होगा और क्या लाब होगा बताएं आसम परंपरा की स्वफाल से जो धे निर्धारित किया गया है तो इसका उद्गे है भारती मनोशे को सदाचारी बनाने का उद्गे है भारती मनोशे सदाचारी जब बनेगा यह उसमें सीगा और समस्कारी तो इमरादबाद के बिलारी छेत्र में सैयुक्त महाकिसान का महापंचायत कायो जल हुआ जिसमें जानकारी दे तो पूनम पंडित भी पहुंजी